हेलो दोस्तों, Anshtechnicaljobcenter YouTube channel पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैं हूं प्रभाकर निषाद यानी कि निषाद सर, और आज मैं अपने YouTube channel Anshtechnicaljobcenter पर एक बहुत ही बड़ी कंपनी का न्यू लेटेस्ट कैंपस प्लेसमेंट भर्ती नोटिफिकेशन अपडेट लेके आप लोगों के सामने हूं। तो दोस्तों चलिए बिना देर किए हुए सारा कुछ इन्फॉर्मेशन फुल डिटेल के साथ समझते हैं कि ये कैंपस प्लेसमेंट कौन सी कंपनी के द्वारा लगाया जा रहा है और ये कैंपस प्लेसमेंट किस कॉलेज में लगाया जा रहा है, क्या सैलरी मिलने वाली है, कितने घंटे की ड्यूटी रहेगी, जॉब लोकेशन आपका कहाँ होने वाला है, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही आसान भाषा में, विलेज वाली लैंग्वेज में, बहुत ही सटीक तरीके से पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस कैंपस प्लेसमेंट के बारे में देने वाला हूं। ठीक है, तो दोस्तों चैनल पर बने रहिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर हमारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगती है तो आप लोग हमारे YouTube channel Anshtechnicaljobcenter को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए और लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बिना देर किए हुए हम उस नोटिफिकेशन पे चलते हैं और उसी पे सारा कुछ विवरण समझते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है वो एक बहुत ही बड़ी कंपनी के द्वारा लगाया जा रहा है। Tata Motors EV campus placement 2024 training ITI pass 500 plus post है। जून 2024 में इस कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ तो आप लोगों को कंफर्म हो गया है, ये जो कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है tata motors ईवी के द्वारा। ठीक है, चलिए दोस्तों मैं आगे इसके बारे में कुछ डिटेल से बताता हूँ, समझाता हूँ आप लोगों को। सबसे पहले पोजीशन की बात करें यानी कि पोस्ट की, तो आपकी जो पोस्ट होने वाली है दोस्तों वो होने वाली है अप्रेंटिसशिप, यानी कि अगर आपने आईटीआई कम्प्लीटली कंप्लीट कर चुका है, सॉरी दोस्तों कंप्लीट कर चुके हो और आप लोग अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किया हुआ है तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही बेहतरीन मौका है। tata motors ईवी के द्वारा आप लोग डायरेक्टली कैंपस प्लेसमेंट के माध्यम से अपना सिलेक्शन जो है वो tata motors ईवी कंपनी में अप्रेंटिसशिप के लिए ले सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जॉब लोकेशन की बात करें तो टाटा Passenger electric mobility limited Sanand GIDC Ahmedabad Gujarat. यानी कि ये जो कंपनी है, ये जो प्लांट है tata motors ईवी का, वो है सनद गुजरात अहमदाबाद में, ठीक है। तो आपका जो जॉब लोकेशन रहेगा वो रहेगा सनद जीआईडीसी अहमदाबाद गुजरात, ठीक है। सैलरी की बात करें दोस्तों तो चौदह हज़ार पाँच सौ बारह रुपये पर मंथ सैलरी आपको अप्रेंटिसशिप के लिए मिलने वाली है इस कंपनी की तरफ से। अब बात करते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन की, तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो है दोस्तों आईटीआई ट्रेड, यानी कि आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स को ये कंपनी सेलेक्ट करेगी, ठीक है। आईटीआई ट्रेड की बात करें दोस्तों कि कौन-कौन से ट्रेड के कैंडिडेट्स इस कैंपस प्लेसमेंट में सम्मिलित होकर अपना selection Tata Motors EV company में ले सकते हैं, तो electrician, fitter, turner, electronics, machinist, welder, mechanic diesel, MMB, instrument and all technical trades, यानी कि जो भी ट्रेड दो साल के जितने भी टेक्निकल ट्रेड्स आईटीआई के होते हैं उन सभी ट्रेड्स के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं इस कंपनी में जॉब करने के लिए। अब बात करते हैं दोस्तों एक्सपीरियंस की, तो कोई एक्सपीरियंस मस्ट नहीं है। आप लोग फ्रेशर हैं तो भी आप लोग इस कैंपस प्लेसमेंट में सम्मिलित होकर अपना सिलेक्शन डायरेक्टली इंटरव्यू बेस पे tata motors ईवी कंपनी में ले सकते हैं। अब बात करते हैं वैकेंसी की दोस्तों, तो 500 से ज़्यादा अप्रेंटिसशिप के वैकेंसी है, तो 500 से ज़्यादा कैंडिडेट्स को ये कंपनी अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए सेलेक्ट करने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते दोस्तों हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 28 साल। फैसिलिटीज़ की बात करें तो क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिलने वाली है आपको इस कंपनी में, तो आप लोग देख सकते हैं free transportation from company to room, यानी कि जो आने जाने की सुविधा होती है कंपनी से रूम तक और रूम से कंपनी तक, वो आपको फ्री में मिलने वाली है। फूड अवेलेबल है, यानी कि खाने की व्यवस्था अवेलेबल है। अटेंडेंस बोनस पच्चीस रुपये, यानी कि अगर मंथली में आप लोग छब्बीस दिन ड्यूटी रेगुलर करते हैं तो आपको पच्चीस रुपये प्लस सैलरी में मिलने वाला है, ठीक है। After apprenticeship company provide diploma in engineering mechatronics certificate, यानी कि जब भी आप लोग अप्रेंटिसशिप कंप्लीट करते हैं उसके बाद आपको कंपनी की तरफ से diploma in engineering mechatronics certificate आपको मिलने वाला है इसके साथ साथ, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा मौका है, अगर आपने अप्रेंटिसशिप नहीं किया हुआ है तो आप लोग tata motors ईवी के द्वारा इस कैंपस प्लेसमेंट में पहुंचकर डायरेक्टली इंटरव्यू बेस पे अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए अपना सिलेक्शन ले सकते हैं।
अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़, जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों, वो होती है कैंपस प्लेसमेंट वेन्यू और डेट, यानी कि ये कैंपस प्लेसमेंट किस डेट पे और किस कॉलेज में लगाया जा रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं ये कैंपस प्लेसमेंट दोस्तों 25 जून 2024 को सुबह साढ़े नौ बजे से वेन्यू है government ITI Kewlari district Seoni MP, यानी कि ये कैंपस प्लेसमेंट मध्य प्रदेश में लगाया जा रहा है। तो जो भी नियर बाई डिस्ट्रिक्ट सिवानी मध्य प्रदेश के आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किया हुआ है तो आप लोग इस कैंपस प्लेसमेंट के माध्यम से अप्रेंटिसशिप की पोस्ट के लिए अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। बहुत ही बड़ा कैंपस है दोस्तों, 500 से ज़्यादा कैंडिडेट्स को ये कंपनी सेलेक्ट करने वाली है। तो दोस्तों आप लोग 25 जून 2024 को सुबह साढ़े नौ बजे government ITI Kewlari district Seoni MP यानी कि मध्य प्रदेश में पहुंचकर अपना सिलेक्शन डायरेक्टली इंटरव्यू बेस पे ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में next campus placement notification update या गवर्नमेंट जॉब अपडेट लेके। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।